Hello friends, welcome to my channel. अचानक से जब घर पर मेहमान आ जाते हैं ना, तो समझ ही नहीं आता क्या बनाया जाए, क्योंकि हमें उन्हें अटेंड भी करना होता है। तो आज मैं लेकर आई हूँ उसका सॉल्यूशन। 20 मिनट में बनाते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल शाही पनीर और मिस्सी रोटी विद raita. तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी को। तो उसके लिए सबसे पहले हम वेजेस को रफली चॉप कर लेते हैं। मैंने यहाँ 3 मीडियम साइज के अनियन लिए हैं, 2 बड़े साइज के टमाटर हैं। अगर आपके पास मीडियम साइज के हों तो आप 3 ले लीजिएगा। तो चलिए इसे चॉप करते हैं फटाफट से। आप देख सकते हैं मैंने वेजेस को रफली चॉप कर लिया है। जिंजर गार्लिक आप अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पैन में जाएगा 2 टेबलस्पून ऑयल या फिर घी। मैं यहाँ पर घी का यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो ऑयल का यूज कर लीजिएगा। अब इसमें जाएगा 1 टीस्पून जीरा, साथ इसमें जाएंगी 2 बे लीफ, 2 साबुत लाल मिर्च, 2 से 3 काली मिर्च और 2 से 3 लौंग। एक बार सौते कर लेते हैं। अब इसमें जाएगा जिंजर गार्लिक जो हमने चॉप करके रखा था। साथ ही अब इसमें हमारा जाएगा रफली चॉप किया हुआ अनियन। सौते कर लेते हैं अनियन को। इतने हमारा अनियन सौते हो रहा है, हल्का सा कुक हो रहा है, इतने हम बूंदी को सोक कर देते हैं। फ्रेंड्स, ये मैंने ली है हाफ कप बूंदी, इसे हम सोक कर देते हैं वाटर में। अनियन हमारा हल्का सा लाइट ब्राउन हो गया है, सोते हो गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं टमाटर जो हमने रफली चॉप करके रखा था। आप चाहें ना इस स्टेज पर इसमें थोड़े से कैश्यूज भी डाल सकते हैं। साथ ही इसमें डाल लेते हैं सॉल्ट 1 टीस्पून। वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं। मिक्स कर लेते हैं इसे और लिड से कवर कर देते हैं। इतने हमारे टमाटर मैशी हो रहे हैं ना, इतने हम हमारा मिस्सा आटा बना लेते हैं फटाफट से। अभी मैंने लिया है 2 कप बेसन है, ये बारीक वाला बेसन है, एक मोटे वाला आता है वो नहीं लेना है, उससे मिस्सी रोटी ज्यादा अच्छी नहीं बनती। तो ये बारीक वाला बेसन है, इसमें हम डालेंगे आधा कप गेहूं का आटा। साथ इसमें जाएगा हमारा इसमें सॉल्ट तकरीबन 1 टीस्पून, हल्दी powder half teaspoon, red chilli powder half teaspoon, जीरा जाएगा इसमें 1 टीस्पून, साथ इसमें जाएगी 1 टेबलस्पून कस्तूरी मेथी, साथ इसमें जाएगी 1/4 टीस्पून कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन।
ये मेरे पास धनिया है क्रश किया हुआ। अगर आपके पास क्रश किया हुआ धनिया ना हो तो आप धनिया पाउडर भी यूज कर सकते हैं या फिर आप उसे मोम जस्ते में थोड़ा सा कूट सकते हैं। साथ इसमें जाएंगी बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मैं अपने फ्रिज में ना धनिया वगैरह हमेशा क्लीन करके रखती हूँ, तो जब भी सब्जी बनानी हो तो जल्दी से फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। साथ इसमें जाएगा 1 टीस्पून ऑयल या फिर घी जो आप डालना चाहें। मिक्स कर लेते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से। अब जैसे हम चपाती के लिए डो बनाते हैं ना, हमें उसी तरह से इसे डो बनाना है। वाटर डालकर हम थोड़ा थोड़ा इसका एक डो प्रिपेयर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने डो लगा लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा लगा लेते हैं ऑयल और इसे लिड से कवर कर देते हैं। तो चलिए अब सब्जी को चेक कर लेते हैं हम अपनी। आप देख सकते हैं टमाटर जो है ना हमारा अच्छा मैशी हो गया है। इस स्टेज पर हम इसमें डाल देते हैं 1 टीस्पून कस्तूरी मेथी। मिक्स कर देते हैं इसे और फ्लेम को कर देते हैं बंद और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। इतने हम अपना raita प्रिपेयर कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ली है 1.5 कप कर्ड है ये मेरे पास। इसे हम कर लेते हैं अच्छे से विस्क। दही को मैंने अच्छे से कर लिया है विस्क। आप देख सकते हैं बूंदी भी हमारी ना पूरी फूल गई है। आप देखिए बिल्कुल फूल गई है ये पानी में डलने के बाद। इसे अब हम निकाल लेते हैं इसमें से। बूंदी को ना हम इस तरह से हाथ में लेंगे और इस तरह से स्क्वीज करके निकालेंगे और अपनी दही में डाल देंगे। इससे क्या होगा ना, जितना भी एक्सेस वाटर है वो सारा निकल जाएगा। इस तरह से हम सारी बूंदी को सीव कर लेंगे। अब इसमें हम डाल लेते हैं मसाले। 1/4 टीस्पून सिंपल वाला सॉल्ट डाल रही हूं मैं। साथ ही इसमें जाएगा काला नमक ½ टीस्पून। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं। ½ टीस्पून इसमें जाएगा भुना हुआ जीरा पाउडर। जीरे के पाउडर को ना भूनकर ऑलरेडी अपनी किचन में रखिए। आपको जब भी raita बनाना हो तो आप जरूर यूज करिए, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। साथ ही इसमें जाएगी थोड़ी सी red chilli powder 1/4 teaspoon, half teaspoon black pepper powder, कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर। साथ ही इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़ा सा इसमें हम वाटर ऐड कर लेते हैं, तकरीबन ½ कप, और सारी चीजों को कर लेते हैं मिक्स।
मैंने सारे मसालों को अच्छे से कर लिया है मिक्स। आप देख सकते हैं हमारा raita बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम रख देते हैं फ्रिज में। हमारी जो सब्जी का मसाला है ना वो भी ठंडा हो गया है, उसे ट्रांसफर कर लेते हैं ग्राइंडिंग जार में फटाफट से और फिर उसकी प्यूरी बना लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप शाही पनीर का थोड़ा सा माइल्ड फ्लेवर खाते हैं ना तो आप खड़े मसालों को निकाल दीजिएगा, लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग फ्लेवर खाते हैं, आपको थोड़ा सा तीखा ज्यादा पसंद है तो आप इसमें ग्राइंड कर लीजिएगा इसे। मुझे थोड़ा सा माइल्ड फ्लेवर पसंद है इसलिए मैं सारे खड़े मसालों को रिमूव कर रही हूँ। तो चलिए अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं इनटू फाइन पेस्ट। आप देख सकते हैं मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब इस तरह की छलनी में से इसे हम छान लेंगे। उससे क्या होगा ना, एक बिल्कुल फाइन प्यूरी हमें मिल जाएगी। जार में ना 1/4 कप पानी डाल के मैंने सारा पेस्ट निकाल लिया है, उसे भी कर लेते हैं अच्छे से सीव। मैंने सारी ग्रेवी को सीव कर लिया है। अब पैन को हम कर लेते हैं गरम। इसी पैन में हम ऐड कर लेते हैं 1 टेबलस्पून बटर। इसके मेल्ट होने पर इसमें हम डालेंगे देगी मिर्च। बटर हमारा मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। इसमें हम डाल लेते हैं 1 टीस्पून देगी मिर्च पाउडर या फिर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, उससे ना रंग बहुत बढ़िया आता है। साथ ही जाएगी थोड़ी सी हल्दी 1/4 टीस्पून। एक बार मिक्स कर लेते हैं। साथ ही डालेंगे प्यूरी जो हमने बनाकर रखा था। इस स्टेज पर हम इसमें डाल लेते हैं 1 टीस्पून हनी। अगर आपके पास हनी ना होना तो फिर आप शुगर पाउडर यूज कर लीजिएगा, उसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। साथ ही इसमें जाएगा थोड़ा सा गरम मसाला ½ टीस्पून। इसे हम कर लेते हैं एक बार मिक्स और लिड से कवर करके सिर्फ 1 मिनट के लिए कुक करेंगे। फ्लेम जो है वो मेरी लो टू मीडियम है। 1 मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं जो हमारी सब्जी की ग्रेवी है वो थोड़ी सी कुक हो गई है। इसमें हम डाल देते हैं पनीर के पीसेस। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है जिसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है। मिक्स कर लेते हैं इसे और लिड से कवर करके हम इसे 2 मिनट के लिए कुक करेंगे। 2 मिनट हो चुके हैं, पनीर हमारा अच्छे से कुक हो गया है। इस स्टेज पर मैंने फ्लेम को कर दिया है बंद। और ये मेरे पास है घर की मलाई, होममेड मलाई है जो दूध पे से हम उतारते हैं, उसे मैं थोड़ा सा स्पून से इस तरह से बीट करके इसमें डाल रही हूँ। ये तकरीबन ½ कप है। इसे हम कर लेते हैं मिक्स।
अभी मेरे पास है कस्तूरी मेथी 1 टीस्पून, इसको हम हाथों से क्रश करके इस तरह से इसमें डाल लेते हैं। इससे ना बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। मिक्स कर लेते हैं इसे भी। हमारा शाही पनीर बनकर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब मिस्सी रोटी फटाफट से सेक लेते हैं। इतने हम हमारे डो को चेक कर लेते हैं। हमारा डो भी रेस्ट अच्छे से कर चुका है। इसे 1 मिनट के लिए नीट कर लेते हैं इस तरह से। बिल्कुल स्मूथ सा आप देख सकते हैं डो बनकर बिल्कुल रेडी है। लेमन साइज का एक बॉल बना लेते हैं हम इसमें से। मिस्सी रोटी बहुत ज्यादा बड़े साइज की नहीं बनती है, छोटी साइज की बनती है। इस तरह से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लेते हैं फ्लावर और इसे हम कर लेते हैं रोल। जैसे आप चपाती को रोल करते हैं ना, हमें उसी तरह से बिल्कुल इसे रोल करना है। आप देख सकते हैं मैंने मिस्सी रोटी को रोल कर लिया है। मीडियम हॉट तवे पर हम डाल लेते हैं अपनी रोटी को इस तरह से। आप देख सकते हैं रोटी पे ना थोड़े से बबल्स आ गए हैं। इस स्टेज पर रोटी को कर देते हैं फ्लिप और आप देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इस साइड से। अब हम इसे थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे विद कॉटन क्लॉथ। इस तरह से कॉटन क्लॉथ से हम इसे प्रेस कर करके रोस्ट करेंगे। फ्लिप कर लेते हैं इसे और दूसरी तरफ से भी इसे हम प्रेस करके रोस्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं दोनों तरफ से ना हमारी जो रोटी है वो अच्छे से रोस्ट हो गई है मिस्सी रोटी। इसे हम तंदूरी फ्लेवर देने के लिए थोड़ा सा गैस पे रोस्ट कर लेते हैं इस तरह से। आप देख सकते हैं हमारी मिस्सी रोटी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम कर लेते हैं सर्व। साथ में जाएगा हमारा ये पनीर और raita. रायते को गार्निश कर लेते हैं थोड़ी सी पुदीना पत्ती के साथ। हमारे पनीर को गार्निश कर लेते हैं क्रीम के साथ जो हमने फेंट कर रखी थी। आप देख सकते हैं 20 मिनट में हमारी झटपट थाली बनकर हो गई है तैयार, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल शाही पनीर और मिस्सी रोटी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, साथ में जो बेल बटन दिया है ना उसे जरूर दबाइएगा, आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। Thank you for watching my video.